आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं titan के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के बारे में। अभी कुछ ही मिनट पहले titan ने अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स को अनाउंस कर दिया है, तो चलिए देखते हैं इस बार कंपनी ने कैसा प्रदर्शन किया है। अभी हम आ गए हैं titan के स्टैंड अलोन क्वार्टरली रिजल्ट्स की तरफ और सभी फिगर्स रुपीज इन करोड़ में दी गई हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कंपनी की टोटल इनकम यानी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस। तो पिछले साल कंपनी की इनकम जहां 7,220 करोड़ रुपए थी, वो इस साल बढ़कर 8,790 करोड़ रुपए हो गई है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे 9,005 करोड़ रुपए से कम होकर ये 8,790 करोड़ रुपए हो गई है। कंपनी की इनकम को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करें तो इसमें 21% से ज़्यादा की जंप देखने को मिल रही है। इनकम के बाद देख लेते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस यानी कंपनी ने खर्च कितना किया है। तो पिछले साल कंपनी का खर्च जहां छः हज़ार तीन सौ बावन करोड़ रुपए था, वो इस साल बढ़कर 7,635 करोड़ रुपए हो गया है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे सात हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ रुपए से कम होकर ये 7,635 करोड़ रुपए हो गया है। कंपनी के खर्चों को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करें तो इसमें 20% से ज़्यादा की जंप देखने को मिल रही है। एक और जहां कंपनी की income quarter on quarter basis पे कम हुई है, वहीं इनके खर्चों में भी कमी देखने को मिल रही है। अब देख लेते हैं कंपनी ने प्रॉफिट कैसे जनरेट किए हैं। तो पिछले साल कंपनी के प्रॉफिट जहां 641 करोड़ रुपए के थे, वो इस साल बढ़कर आठ सौ सत्तावन करोड़ रुपए के हो गए हैं, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे सात सौ तिरानवे करोड़ रुपए से बढ़कर ही आठ सौ सत्तावन करोड़ रुपए हो गए हैं। कंपनी के प्रॉफिट को अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं तो इसमें 33% की जंप देखने को मिल रही है। ओवरऑल कंपनी ने बहुत ही शानदार नतीजे पेश किए हैं। अब देख लेते हैं इनका ईपीएस। बात करें कंपनी के ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर की, तो पिछले साल कंपनी का ईपीएस जहां 7.22 था, वो इस साल बढ़कर 9.66 हो गया है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे 8.93 से बढ़कर ये 9.66 हो गया है। ओवरऑल titan ने अच्छे नतीजे पेश किए हैं और एस्टिमेट्स को बीट किया है। titan एक मल्टीबैगर शेयर है और अभी तक अवेलेबल डेटा के हिसाब से राकेश झुनझुनवाला सर और उनकी पत्नी रेखा झुनझुनवाला की होल्डिंग इसमें 5% से ज़्यादा है। जून 2022 में जब मार्केट में गिरावट हो रही थी तब ये शेयर गिरकर 1900 के नीचे ट्रेड कर रहा था, लेकिन पिछले चार महीने में इसने 40% से ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं, जबकि पिछले पाँच सालों में 250% से ज़्यादा के रिटर्न दे चुका है titan का शेयर। और लिस्टिंग के बाद से चौंसठ हज़ार परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न देकर अपने शेयर होल्डर्स को करोड़पति बना चुका है। 20 साल पहले अगर किसी ने titan के शेयर में एक लाख रुपए निवेश किए होते तो आज वो बढ़कर 5.5 करोड़ रुपए बन गए होते। तो अगर आप titan के शेयर को होल्ड करते हैं तो आप इसे नेवर सेल की कैटेगरी में रखिए। और हाँ दोस्तों, इससे पहले हमने कैम्स के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को भी कवर किया है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो उसका लिंक ऊपर आई बटन में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उसे भी जरूर देखिए। तो ये हमने देखा titan के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स को। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।